Hello friends, Veefix India की यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए ये जो वीडियो लेकर आया हूँ उसमें माइक्रोस्कोप के बारे में आपको जानकारी देना चाहूँगा। आज के रिपेयरिंग फील्ड में माइक्रोस्कोप ऐसा टूल है कि उसकी मैक्सिमम रिक्वायरमेंट रहती है, क्योंकि अभी जो पीसीबीज आती है उसमें बहुत ही माइक्रो एसएमडी कंपोनेंट्स रहते हैं, माइक्रो ट्रैक्स रहते हैं, तो उसको सही तरीके से ऑब्जर्व करने के लिए, प्रॉपर रिपेयरिंग करने के लिए माइक्रोस्कोप अच्छी क्वालिटी का होना बहुत ज़रूरी रहता है। तो हमारे पास माइक्रोस्कोप की जो रेंज है उसमें से मैं आपको माइक्रोस्कोप्स जो है उसका स्पेसिफिकेशन बताना चाहूँगा। ये बाइनोक्यूलर है जो कि लेबोरेटरी यूज़ में ज़्यादा यूज़ होता है। ये इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे पॉइंट सेवन एक्स से लेके फोर पॉइंट फाइव एक्स तक का जूमिंग लेंस दिया हुआ है, जिसको आप यहाँ से कन्वर्ट कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं। ये नॉब के द्वारा लेंस को मूव करके आप फोकस कर सकते हैं। यहाँ पे रखे गए ऑब्जेक्ट को आप ये आईपीस के द्वारा ऑब्जर्व कर सकते हैं, और वो ऑब्जेक्ट को ऑब्जर्व करने के लिए यहाँ पे इल्यूमिनेशन के लिए लाइटें दी गई है दो, एक यहाँ पे हेलोजन लाइट है, यहाँ नीचे की तरफ हेलोजन लाइट है, जिसको ये नॉब के द्वारा हम स्विच कर सकते हैं। और यहाँ पे इसका डिमर दिया गया है, ये लाइट डिम हो गई और उसको ब्राइट भी कर सकते हैं हम। यहाँ पे डिजिटल व्यू के लिए हेड दिया गया है, यहाँ पे हम डिजिटल सीसीडी अटैच कर सकते हैं और उसके द्वारा हम स्क्रीन के ऊपर लाइव व्यू देख सकते हैं। सो ये बाइनोकुलर भी हम मल्टीपर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं और इसको लाइव व्यू हमें देखना है अगर, तो ये डिजिटल व्यू हेड के द्वारा हम उसको टीवी स्क्रीन या तो मॉनिटर के ऊपर कनेक्ट कर सकते हैं।